देश में cloud seeding के जरिए कृत्रिम बारिश कराने में बड़ी सफलता हासिल हुई है। IIT kanpur ने 23 जून को cloud seeding के लिए एक परीक्षण उड़ान को सफलतापूर्वक आयोजित किया, जिसके जरिए 5000 फीट की ऊंचाई से एक पाउडर गिराया गया, जिससे कृत्रिम बादल बन गए। हालांकि इस दौरान बारिश नहीं हुई क्योंकि इसके लिए फ्लेयर्स को फायर नहीं किया गया था। ये सिर्फ उपकरणों के लिए एक ट्रायल था। प्रोफेसर Manind अग्रवाल ने कहा कि इस परीक्षण के दौरान बारिश नहीं हुई क्योंकि हमारी ओर से इस परीक्षण के दौरान बादलों में फ्लेयर्स को फायर नहीं किया गया था। ये उपकरण के लिए एक ट्रायल था, लेकिन ये टेस्टिंग सफल रही। अब हम अगले चरणों में cloud seeding चलाने के लिए तैयार हैं। यह परीक्षण DGCA की अनुमति के बाद हुआ है। हम इस प्रोजेक्ट पर बीते कई सालों से काम कर रहे हैं। कोरोना काल की वजह से इसकी खरीद प्रक्रिया में देरी हुई। उत्तर प्रदेश सरकार ने कई वर्ष पहले cloud seeding के परीक्षण की इजाजत दे दी थी। अब हम जब चाहे किसी भी इलाके में बारिश करवा सकते हैं, यानी कि भारत ने इतनी उन्नति हासिल कर ली है कि अब हम सूखे जैसी आपदा को भी खत्म करने जा रहे हैं। हालांकि देश में मानसून के दौरान होने वाली भारी तबाही का हमारे पास कोई जवाब नहीं है।
कल सुबह iit kanpur में एक बहुत ही यूनिक एक्सपेरिमेंट हुआ। इसमें हमारे पास जो सेसना एयरक्राफ्ट है, इसमें एक cloud seeding का अटैचमेंट लगा के फ़्लाइट की गई और फ्लाइट के दौरान cloud seeding के लिए एक फ्लेयर्स का प्रयोग होता है, उसको फायर भी किया गया और जो कि पूरा सक्सेसफुल हुआ। आ, कल से जो हमारा सक्सेसफुल एक्सपेरिमेंट था उसमें उसकी वजह से बारिश तो नहीं हुई क्योंकि क्लाउड के अंदर जाके हमने फायरिंग नहीं करी थी। कल एनीवे बारिश kanpur में सुबह से ही हो रही थी, लेकिन ये एक्सपेरिमेंट क्योंकि सक्सेसफुल रहा है, इसका अर्थ ये है कि यदि भविष्य में cloud seeding की आवश्यकता पड़ी तो हम हमारे पास इस पूरा तैयारी रहेगी कि इसका हम प्रयास कर सकें। इसके लिए हम पिछले कई सालों से प्रयासरत हैं। अमेरिका से स्पेशल इंस्ट्रूमेंट अटैचमेंट्स भी मंगवाए गए जो कि कोविड के कारण दो सालों तक नहीं आ पाए। अब जाके हमने उन इंस्ट्रूमेंट्स को, अटैचमेंट्स को लगा भी लिया है, DGCA की क्लियरेंस भी मिल गई है इसको करने के लिए और हम पहली फ़्लाइट सक्सेसफुल हो पाई है। अब आगे के कुछ हफ्तों में हम और भी ट्रायल फ्लाइट्स करेंगे और उसके बाद हम एक तरीके से कह सकते हैं तैयार होंगे cloud seeding करने के लिए।
सर, कितनी ऊंचाई तक हम प्लेन को लेके गए इन cloud seeding प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए?
सेसना एयरक्राफ्ट जो है जितनी ऊंचाई तक जाता है, जो कि बहुत ऊंचा नहीं है, इसमें ये एयर प्रेशर नहीं है, तो इसकी ऊंचाई एक दो किलोमीटर तक होती है, तो उसी हाइट तक जाता है। और उसी हाइट तक जाने की आवश्यकता नॉर्मली होती है क्योंकि जो रेन clouds होते हैं वो नीचे ही रहते हैं, वो बहुत ऊंचे स्तर पे नहीं होते।